दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो airports authority of India limited जो कि एक भारत की एक मिनीरत्ना कंपनी है, उसके द्वारा यहाँ पे जो अप्रेंटिसशिप की बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी की गई, जिसमें कि टोटल सीटें यहाँ पे जो है 180 टोटल सीटें यहाँ पे निकाली गई है। तो कौन कौन से स्टूडेंट जो है इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, तो चलिए पूरी डिटेल्स में बात कर लेते हैं। तो उससे पहले जो भी कैंडिडेट अगर इस चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके जो बगल का बेल का आइकन दिख रहा होगा उसको भी प्रेस कर लें, ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन से स्टूडेंट इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे कि जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन से यहाँ पे ओपन हो चुका है, जो कि airports authority of India limited की तरफ से जो है इसका रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी की गई है, अप्रेंटिसशिप की रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी की गई है, जिसमें कि अगर आप ITI, DIPLOMA या फिर ग्रेजुएट किसी क्षेत्र में अगर आपके पास क्वालिफिकेशंस होगा तो ही आप जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। वेस्टर्न रीजन के द्वारा यहाँ पे निकाली गई है, ठीक है। तो अगर आप वेस्टर्न रीजन्स के अंतर्गत आते होंगे तो आप बिल्कुल इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो किस किस पोस्ट के लिए यहाँ पे कितने सारे यहाँ पे जो है अप्रेंटिसशिप की सीटें यहाँ पे बनाई गई है, तो यहाँ से आप सबसे पहले यहाँ पे ग्रेजुएट वालों के लिए यहाँ पे देखें तो जो ग्रेजुएट अप्रेंटिस जिसमें कि मैकेनिक ऑटो इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पे दी गई है, जिसमें टोटल नंबर ऑफ सीटें यहाँ पे थर्टी वन यहाँ पे बतलाई गई है। अगर यहाँ पे ड्यूरेशंस देखें तो आपका वन ईयर्स के लिए जो है ड्यूरेशंस आपको यहाँ पे दी गई है, जिसमें आपका अप्रेंटिसशिप करवाई जाएगी। इसमें स्टाइपेंड जो आपको प्रोवाइड की जा रही है ग्रेजुएट कैंडिडेट के लिए आपको यहाँ पे जो है पंद्रह हज़ार पर मंथ आपको यहाँ पे जो स्टाइपेंड प्रोवाइड की जाएगी। तो अगर आपके पास डिग्री इन इंजीनियरिंग जो कि यहाँ पे मैकेनिकल या फिर ऑटोमोबाइल से किए होंगे तो आप बिल्कुल इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे जो लोकेशंस आपको दी गई है अप्रेंटिसशिप करने के लिए, जिसमें कि आपका वेस्टर्न रीजन जुहू, सूरत, भावनगर, वडोदरा, राजकोट, औरंगाबाद, पुणे, गोवा, भोपाल, सिडनी, जामनगर, भोज, ये सब आपका लोकेशन दिए गए हैं। तो जो भी अगर आपका नज़दीकी होगा यहाँ पे जिस टाइम इस फॉर्म को आप अप्लाई कीजिएगा तो यहाँ से आप चूज़ करके अप्लाई कर सकते हैं। आपको जो है तीन ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिए जाएंगे, तो आप जिस भी आपका नियर में होगा उसको आप भर करके इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर यहाँ पे जो ग्रेजुएट अप्रेंटिस जिसमें कि आपका कम्युनिकेशंस नेविगेशनल सर्वेलेंस के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए टोटल सीटें यहाँ पे ट्वेंटी नाइन यहाँ पे रखी गई है। इसमें भी आपका जो है पंद्रह हज़ार पर मंथ आपको स्टाइपेंड प्रोवाइड की जाएगी। इसमें जो आपका क्वालिफिकेशंस आपको रखी गई है bachelor degree in engineering and technology आपको रखी गई है, जिसमें कि इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच होगा या फिर टेलीकम्युनिकेशंस, इलेक्ट्रिकल विद स्पेशलाइजेशंस, ये सब ब्रांच से अगर आपने किए होंगे तो आप बिल्कुल इसके लिए आवेदन कर सकते हैं कम्युनिकेशंस नेविगेशन सर्वाइलेंस के लिए। अगर यहाँ पे जो कि ग्रेजुएट अप्रेंटिस जो आप लोग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या फिर कंप्यूटर साइंस से अगर आपने जो है इंजीनियरिंग क्षेत्र में किए होंगे तो उन लोगों के लिए टोटल सीट यहाँ पे छब्बीस रखी गई है। तो अगर आप बैचलर डिग्री अगर टेक्नोलॉजी यानी कि कंप्यूटर साइंस या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग या IT electronics से किए होंगे तो उसके लिए आवेदन कर सकते हैं।
अगर आप DIPLOMA होल्डर्स हैं, अगर आपके पास मैकेनिक या ऑटो या इंजीनियरिंग से अगर आपने DIPLOMA किए होंगे तो उसके लिए टोटल सीट यहाँ पे जो है 27 यहाँ पे रखी गई है। इसमें भी आपका जो वन ईयर्स के लिए ड्यूरेशन बतलाई गई है। इसमें जो आपका स्टाइपेंड आपको प्रोवाइड की जाएगी बारह हज़ार आपको पर मंथ आपको स्टाइपेंड आपको प्रोवाइड की जाएगी, जो लोग यहाँ पे DIPLOMA मैकेनिकल या फिर ऑटोमोबाइल से अप्लाई करते होंगे। तो इसके लिए भी आपका सेम लोकेशन दी गई है, जो आपका वर्किंग जो आपका अप्रेंटिसशिप का जो प्लेस आपको दी गई है सेम लोकेशन यहाँ पे रखी गई है। अगर आपने DIPLOMA कम्युनिकेशंस या फिर नेविगेशनल सर्वाइलेंस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, ये सब ब्रांच होगा आपके पास DIPLOMA में। अगर इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर टेली कम्युनिकेशंस रेडियो इंजीनियरिंग से अगर आप DIPLOMA किए होंगे तो इसके लिए टोटल सीट यहाँ पे बाईस यहाँ पे बतलाई गई है। एंड नीचे में अगर आप DIPLOMA अप्रेंटिस जो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या फिर कंप्यूटर साइंस से किए होंगे तो इन लोगों के लिए टोटल सीट आपका यहाँ पे ट्वेंटी फोर यहाँ पे बनाई गई है। तो DIPLOMA वालों के लिए जो है आपको यहाँ पे बारह हज़ार पर मंथ स्टाइपेंड आपको प्रोवाइड की जाएगी। जो कंडीशंस आपको यहाँ पे दी गई है तो कौन से लोग इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, कौन से लोग इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं, उसके बारे में आपको यहाँ पे कंडीशन दी गई है, जिसमें कि अगर आप इससे पहले आप जो M H R D nets के द्वारा जो अप्रेंटिसशिप करते हैं उसमें अगर आपने कर लिए होंगे या फिर कर रहे होंगे तो वैसे स्टूडेंट जो है इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे जो आपका क्वालिफिकेशन जो मिनिमम जो परसेंटेज आपको मांगी गई है तो यहाँ पे आपका जो है कैटेगरी के अनुसार आपको यहाँ पे मांगी गई है। तो आपका मिनिमम जो है फिफ्टी परसेंट से अगर आप क्वालिफाई किए होंगे, पास किए होंगे तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। जो लोग एस सी एस टी होंगे उसके लिए आपका फोर्टी फाइव परसेंट आपको यहाँ पे पास मार्क्स आपको यहाँ पे बतलाई गई है। जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से आप देख पा रहे कि जो डिग्री या फिर DIPLOMA यहाँ पे मांगी गई है एंड जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको यहाँ पे रखी गई है, तो ओनली यहाँ पे जो बोली गई कि Indian national belonging to the states of Maharashtra, Gujarat, Madhya Pradesh and Goa. तो यहाँ पे जो वेस्टर्न रीजन के अंतर्गत जो स्टेट आते हैं जैसे कि महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश एंड गोवा, ये सब के कैंडिडेट होंगे तो ही आप जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एंड सेकेंड पॉइंट में यहाँ पे जो बोलेगी candidate who have passed degree for या फिर DIPLOMA ऑन the after एक तीन दो हज़ार आठ ओनली आर एलिजिबल. तो यहाँ पे जो लोग यहाँ पे डिग्री या फिर DIPLOMA या फिर जो एक तीन दो हज़ार आठ के एलिजिबल होंगे, जो लोग पास किए होंगे वही लोग जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एंड आगे में यहाँ पे जो एज क्राइटेरिया आपको देखी दी गई है, जो जिसमें कि आपका जो है न्यूनतम आपको एटीन ईयर्स से आपको एज रखी गई एंड मैक्सिमम जो है ट्वेंटी सिक्स ईयर्स आपको मैक्सिमम एज यहाँ पे रखी गई है। अगर आप एज में आरक्षण लेना चाहते हैं तो आपको कैटेगरी के अनुसार आपको यहाँ पे एज में आरक्षण दी जा रही है। अगर आप एस सी एस टी होंगे तो उसको जो है पाँच साल का अपर एज में आरक्षण दी जा रही है। और बी सी वाले होंगे तो उनको जो है तीन साल का आपको यहाँ पे आरक्षण यहाँ पे दिए जाएंगे, ठीक है। तो जो सिलेक्शन की प्रोसेस आपको यहाँ पे रखी गई है, तो किस टाइप आपको यहाँ पे सिलेक्शन आपको यहाँ पे ली जा रही है, तो जो आपका डिग्री या फिर DIPLOMA में आपका जो परसेंटेज आए होंगे तो उसके अनुसार आपको यहाँ पे वेटेज दिए जाएंगे। उसके बाद आपका जो है जो आपका इंटरव्यू या फिर सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन या फिर टेस्टिमोनियल के अंतर्गत जो आपको यहाँ पे सिलेक्शन ली जा रही है। तो अगर आप इच्छुक हैं, अगर आपके पास इसके अनुसार एलिजिबिलिटी कंडीशंस है तो आप बिल्कुल इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एज करने जो आपका यहाँ पे अप्लाई करने की जो आपका अंतिम तिथि आपको रखी गई है इकतीस बारह दो हज़ार बीस इसका जो है अंतिम तिथि रखी गई है। तो जो भी कैंडिडेट अगर इच्छुक हैं तो आप बिल्कुल इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो कैसे आवेदन करना है, तो जो DIPLOMA या फिर जो ग्रेजुएट वालों के लिए जो एक ऑफिशियल पोर्टल होता है जो कि एन ए टी एस, सबसे फर्स्ट इसको आपको एन ए टी एस में रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका नीचे में आप जाओगे तो वहाँ पे आपका AAI का जो अप्रेंटिस का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा, उसमें आप सर्च करके जाकर जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो इसका लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप चाहें तो वहाँ से डायरेक्ट जाकर जो है इस फॉर्म को आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देख पाओ कि ये जो आपका यहाँ पे ये वेबसाइट आपको दी गई है, इस वेबसाइट में जाकर जो है सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। उसके बाद जाकर इसमें आप जा स्क्रॉल करके जो है नीचे जाइएगा तो आपको यहाँ पे एक आपको एक इनरोलमेंट आईडी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। जैसे ही आप एन ए टी एस में जो है इनरोल कीजिएगा तो आपका एक इनरोलमेंट आईडी यहाँ से आपको प्राप्त हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ से आप फिल करके जो है एन ए टी एस के थ्रू जो है airport authority of India western region में आपको यहाँ पे सर्च करके जो है अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपको किसी तरह की अगर आपको अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो आप नीचे हमें कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे किसी तरह की ना ही आपको एप्लीकेशंस फी ली जा रही है, ना ही आपको यहाँ पे जो है किसी तरह की रिटर्न टेस्ट ली जा रही है। Only for document verification and interview के थ्रू आपको सिलेक्शंस ली जा रही है। तो इस फॉर्म को जो है आपका जो ऑनलाइन कर भरने की जो डेट आपको यहाँ पे रखी है, जो कि थ्रू एन ए टी एस के पोर्टल के थ्रू अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो नौ बारह दो हज़ार बीस इस फॉर्म को जो भरने की स्टार्टिंग डेट यहाँ पे रखी गई एंड जो last date of online application जो कि एन ए टी एस पोर्टल के थ्रू अगर इसमें आप अप्लाई करते हैं तो उसके लिए जो लास्ट डेट आपको रखी गई है इकतीस बारह दो हज़ार बीस इस फॉर्म को भरने की यहाँ पे लास्ट डेट रखी गई है। तो किसी तरह की अगर आपको जानकारी लेना चाहते हैं तो यहाँ पे जो आपका ईमेल आईडी दी गई है या फिर यहाँ पे जो टेलीफोन नंबर दिए गए हैं इसमें आप कांटेक्ट करके जो है इसका आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। अगर आपके पास ITI एजुकेशन क्वालिफिकेशंस होगा तो जो लोग ITI ट्रेड से अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उन लोगों के लिए जो आपको ट्रेड रखी गई है मोटर व्हीकल एंड मैकेनिक के लिए आपको रखी गई है, जिसमें कि टोटल सीटें आपको यहाँ पे दस यहाँ पे रखी गई है। तो अगर आप ITI कैंडिडेट हैं तो इसके लिए टोटल यहाँ पे जो आपको स्टाइपेंड प्रोवाइड की जाएगी नौ हज़ार आपको पर मंथ आपको यहाँ पे स्टाइपेंड आपको यहाँ पे दी जाएगी। एंड जो लोग यहाँ पे जो डीजल मैकेनिक से अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए टोटल सीट यहाँ पे इलेवन बनाई गई है। तो ITI वालों के लिए जो आपका यहाँ पे नाइन थाउजेंड आपको पर मंथ स्टाइपेंड आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी। तो आप किस क्वालिफिकेशन से हैं, ITI, ग्रेजुएट या फिर DIPLOMA, तो उसके अंतर्गत यहाँ पे जो है स्टाइपेंड जो एंड जो ड्यूरेशन यहाँ पे दी गई है इसको देख करके अप्लाई कर सकते हैं।
तो जो भी कैंडिडेट अगर आप अगर M H R D N T S में अगर आप जो है रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं, इनरोलमेंट नहीं किए हैं, तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि जो एन ए टी एस की Official Website आपको दी गई है उसमें आपको जाना होगा। उसके बाद जैसे ही उसमें आप ओपन कीजिएगा तो आपको इस तरह का एक, एक न्यू इंटरफेस ओपन होगा, जिसमें आपको यहाँ पे पूछा जाएगा कि आप एक स्टूडेंट हैं या फिर क्या है। तो आपको यहाँ पे एक स्टूडेंट आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपको कौन से ईयर्स में पासिंग किए हैं, आप रेगुलर मोड पे अप्लाई करना चाहते हैं या फिर एक्स रेगुलर में, उसको आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर पूछे जाएंगे, उसको आपको फिल कर आपको डालना है। उसके बाद जैसे ही आप मोबाइल नंबर को वहाँ पे फिल कीजिएगा, आपका मोबाइल नंबर में एक ओ टी पी आएगा। उसके बाद ओ टी पी आपको वहाँ पे फिल कर लेना है। यहाँ पे आपको जो है क्लिक कर लेना है साइन आपको यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद नीचे में स्क्रॉल करते हैं तो आपका यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि आपका एलिजिबिलिटी कंडीशंस आपको चेक हो गई है। उसके बाद यहाँ से जो बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पूछे गए होंगे, जिसमें कि आप कहाँ से हैं, आपका स्टूडेंट्स, आपका फादर्स नेम, मदर्स नेम, आपका जो आधार कार्ड होगा, ये सब पूरी डिटेल्स बेसिक जो आपका बेसिक डिटेल्स आपको यहाँ पे दिया होगा। आपका यहाँ पे जो फोटो है उसको आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। इस तरह से जो है इसके लिए आप इनरोलमेंट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे में कम्युनिकेशन इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे पूछे गए होंगे, उसको भी आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू करना है। ये आपका यहाँ पे देख पा रहे कि ग्रेजुएशन से अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे ग्रेजुएशन वालों के लिए यहाँ पे दी गई है। एंड अगर आप DIPLOMA होल्डर से अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको DIPLOMA आपको यहाँ पे शो करेगा। तो जैसे ही आप यहाँ पे पूरी डिटेल्स को भर लेते हैं तो अगर आप सही सही इसमें अगर आप इसको फिल करते हैं तो आपका ग्रीन आपका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे इसको करते हैं तो आपको यहाँ पे देख पा रहे कि जो प्रेफरेंस ऑफ ट्रेनिंग, आप क्या क्या में प्रेफरेंस देना चाहते हैं ट्रेनिंग के लिए, उसको आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। जैसे कि आपको यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग से अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। आपका कंस्ट्रक्शन, ऑटोमोबाइल, कम्युनिकेशन, जो भी आप प्रेफरेंस देना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पे जो है टिक लगा लेना है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद नीचे में स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको यहाँ पे जो दिख रहा होगा इसमें आपको क्लिक करके सेव एंड प्रीव्यू कर लेना है। उसके बाद नीचे में यहाँ पे पूरी डिटेल्स भरने के बाद आपका यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पे शो करेगा, जिसमें कि आपका student enrolment has been created successfully. तो इस तरह का अगर आपका यहाँ पे पूरी ग्रीन ग्रीन कलर की आपकी हो जाती है तो आप समझ जाइएगा कि आपका जो है इनरोलमेंट पूरी सक्सेसफुल हो चुकी है। उसके बाद आप चाहें तो इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट करके ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे इस तरह का आपका जो एक आपका इनरोलमेंट आईडी एंड आपका यहाँ पे जो ईमेल आईडी होगा ये आपको यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद आपको इस्टेब्लिशमेंट जो आपका फाइन इस्टेब्लिश जिसमें आप अप्रेंटिसशिप लेना चाहते हैं उसमें आपको यहाँ पे जाना होगा, जो कि सर्च क्राइटेरिया आपको यहाँ पे दी हुई होगी। उसमें आप अगर आप ग्रेजुएशन से होंगे तो यहाँ पे आपको रीजन आपको यहाँ पे भर लेना कि आप किस रीजन्स में यहाँ पे जो फॉर्म आई है जो कि वेस्टर्न रीजन के लिए आई है उसमें आपको यहाँ पे भर लेना है। स्टेट आपका महाराष्ट्र, मुंबई, ये सब फिल करके आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। तो जैसे ही आप अगर इसमें सर्च कीजिएगा तो आपका एक न्यू पेज जो जिसमें आपका यहाँ पे शो कर जाएगा कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया अगर आपका यहाँ पे अप्रेंटिस आई होगी तो यहाँ से आपका यहाँ पे इस तरह की सर्च आपको यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो उसके बाद यहाँ पे राइट साइड में आपका अप्लाई का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा। इसमें आपको जो है जाकर जो है इसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं सक्सेसफुल्ली, ठीक है।